हेलो नमस्कार सभी साथियों, आप सभी का स्टार परिवार में स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे अम्लों के स्रोत, जो पदार्थ हैं, जो खाद्य पदार्थ हैं, उनमें कौन-कौन से अम्ल पाए जाते हैं वो हम देखेंगे। जैसे ये सेब है, सेब में कौन सा अम्ल होता है, इमली है, इमली में कौन सा अम्ल होता है, दही, नींबू, टमाटर और लाल चींटी। इसके अतिरिक्त हम और भी जो देखेंगे कि इनमें कौन सा अम्ल होता है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। यहाँ देखिए, सबसे पहले हम देखते हैं नींबू तथा संतरा। नींबू, नारंगी तथा संतरा, इनमें है कौन सा अम्ल पाया जाता है। इनमें होता है जो सिट्रिक अम्ल होता है। कौन सा अम्ल होता है? सिट्रिक अम्ल होता है। और एक बात आपको और ध्यान रखनी है, जो खट्टे पदार्थ हैं, जो खट्टे पदार्थ होते हैं उनमें विटामिन सी पाया जाता है। कौन सा पाया जाता है? विटामिन सी पाया जाता है खट्टे पदार्थों में। अब देखिए आम है, जो आम कच्चा आम है उसमें क्या होता है, जो कच्चा आम है वो तो खट्टा रहेगा तो इसमें विटामिन सी होगा, लेकिन जब पका हुआ आम रहता है, पका हुआ आम रहता है उसमें विटामिन ए पाया जाता है। कौन सा पाया जाता है? विटामिन ए पाया जाता है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। यदि कच्चे आम की पूछे कौन सा विटामिन पाया जाता है तो विटामिन सी लगाना है, और यदि पके हुए आम की पूछे तो कौन सा विटामिन होगा उसमें? विटामिन ए होगा। ये बात आपको ध्यान रखना है। अगला देखिए सिरका तथा अचार। सिरका तथा अचार, इसमें होता है एसिटिक अम्ल। कौन सा अम्ल होता है? एसिटिक अम्ल इसमें होता है। दूध, दूध की बात करें तो इसमें होता है लैक्टिक अम्ल। कौन सा अम्ल होता है दूध में? दूध में होता है लैक्टिक अम्ल। अब देखिए मक्खन क्या है, मक्खन पूछ रहा है। अब एक क्वेश्चन और बन जाएगा आपसे, दूध का मक्खन, दूध का दही में बदलना कौन सा परिवर्तन है? दूध का है जो मक्खन या दही में बदलना है जो कौन सा परिवर्तन है? तो यह है रासायनिक परिवर्तन। कौन सा परिवर्तन है? रासायनिक परिवर्तन। अब हमसे यहाँ पूछ रहे हैं मक्खन में कौन सा अम्ल होता है, तो मक्खन में होता है ब्यूटेरिक अम्ल। कौन सा अम्ल होता है? ब्यूटेरिक अम्ल है जो मक्खन में पाया जाता है। अगला देखिए इमली तथा अंगूर। इमली तथा अंगूर, किस किस ने अंगूर देखे हैं? अंगूर के गुच्छे रहते हैं जो, उसमें कौन से अम्ल होता है? इमली और अंगूर में होता है जो टाइट्रिक अम्ल। कौन सा अम्ल होता है? टाइट्रिक अम्ल। अब देखिए लाल चींटी, लाल चींटी, लाल चींटी होती है, इसमें होता है फार्मिक अम्ल। जब हमें लाल चींटी हमें काट लेती है तो फार्मिक अम्ल होता है वो हमारे शरीर के अंदर चला जाता है, जिससे हमें जलन होने लगती है। किसके कारण जलन होने लगती है? फार्मिक अम्ल के कारण जलन होने लगती है। चाय, चाय में कौन सा अम्ल होता है? चाय है जो, इसमें टैनिक अम्ल होता है। चाय में होता है टैनिक अम्ल। जब हम चाय पीते हैं तो हमें स्फूर्ति, ताजगी का अनुभव होने लगता है, वह टैनिक अम्ल के कारण होता है। अब देखिए यहाँ पर चींटी के डंक में, चींटी के डंक में यहाँ देखिए सबसे पहले यहाँ पूछा था लाल चींटी, तो इसमें होता है फार्मिक अम्ल, और यहाँ चींटी के डंक में होता है मेथेनोइक अम्ल। कौन सा होता है? मेथेनोइक अम्ल। अलग अलग है। यहाँ देखिए लाल चींटी लिखा है, यहाँ जो सामान्य चींटी है उसकी बात कर रहे हैं। सामान्य चींटी में होता है मेथेनोइक अम्ल। सोडा वाटर, सोडा वाटर इससे आप सब लोग परिचित होंगे। सोडा वाटर में होता है कार्बनिक अम्ल। जब आप सोडा वाटर की बोतलों का ढक्कन एकदम से खोलते हैं तो उसमें झाग, सफ़ेद जो झाग निकलता है वह कार्बनिक अम्ल के कारण ही निकलता है। टमाटर, लाल टमाटर खाएंगे लाल लाल हो जाएंगे। टमाटर में होता है ऑक्जेलिक अम्ल। कौन सा अम्ल होता है? ऑक्जेलिक अम्ल इसमें पाया जाता है। तो इसको आप सभी को याद कर लेना है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ से परीक्षा में क्वेश्चन बिल्कुल बनते ही बनते हैं। और वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों तक भी शेयर करें।